हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सबके लिए साबूदाना की खिली-खिली खिचड़ी की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे हम कम सामानों में घर में ही तैयार करेंगे और खाने में ये बहुत ही टेस्टी और लाजवाब लगेगी। देख के आप जान सकते हैं कि ये कितनी खिली-खिली बनी है। मैं आपको जूम करके दिखाती हूँ। ये देखिए हमारे साबूदाने की खिचड़ी कितनी खिली-खिली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने साबूदाना ले लिया है, ये वज़न में 100 ग्राम है। इसे हम 2 से 3 पानी हल्के हाथों से धोएंगे और इसके पानी को हम निकाल लेंगे। इसी तरह हम 2-3 बार इस प्रोसेस को करेंगे। यहाँ आप अच्छी क्वालिटी का साबूदाना लें, तभी ये खिली-खिली बनेगी, लोकल वाली अच्छी नहीं बनती। 3 बार धोने के बाद हम इसमें पानी की मात्रा दिखलाते हैं, ये कितने पानी है। ये देखिए, ये इसमें साबूदाना पूरी तरह से डूब जाना चाहिए और दिखना भी चाहिए साबूदाना। मैं जूम करके दिखाती हूँ। हमारे साबूदाना पूरी तरह से डूब चुके हैं। इतने ही पानी में हम इसे भिगोएंगे और 4 से 6 घंटे छोड़ देंगे। 4 से 6 घंटे के बाद हमारे साबूदाने को हम दिखाते हैं, ये कितने अच्छे से फूल चुकी है और एकदम खिली-खिली है। ये देखिए, ये अच्छी तरह से फूल चुकी है, ये ईजिली मैश हो जा रही है। हमें इसी तरह के साबूदाने चाहिए। यहाँ मैंने मूंगफली को ड्राई रोस्ट कर लिया है और इसे दरदरा पाउडर बना लिया है और थोड़े से मूंगफली को हमने साबुत इसमें ही डाल दिया है ताकि इसके छोटे-छोटे चंक्स साबूदाने में अच्छे लगे। तब इसमें हम 3 से 4 चम्मच मूंगफली का पाउडर डालेंगे और इसे चम्मच से मिला लेंगे। अभी इसमें 2 चम्मच और मिलाएंगे। इसे मिलाने से हमारे साबूदाना एकदम खिली-खिली बनेगी, एक दूसरे में चिपकी नहीं रहेगी। अब ये परफेक्ट है। खिचड़ी में डालने के लिए मैंने एक बॉयल आलू को इस तरह के टुकड़ों में काट लिया है और थोड़ी सी कड़ी पत्ता और 4 हरी मिर्च काटा है। सबसे पहले कढ़ाई में हम घी डालेंगे। ये 2 चम्मच के लगभग घी है। अब इसमें हम थोड़ी सी जीरा डालेंगे। अब इसमें हम हरी मिर्च डालेंगे।
कड़ी पत्ता डालेंगे और थोड़े से ब्राउन होने देंगे। अब इसमें हम आलू डालेंगे और इसे हल्का भून लेंगे। आलू थोड़ी ब्राउन हो चुकी है। अब इसमें हम साबूदाने और मूंगफली का मिश्रण डाल देंगे और मिला लेंगे। यहाँ मैंने सेंधा नमक का यूज़ किया है। सेंधा नमक डालेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ आप उबले आलू की जगह कच्चे आलू को भी छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर डाल सकते हैं और ढक देंगे। यहाँ मैंने आँच को धीमी कर दिया है और 5 मिनट के लिए ढक दिया है। अब हम ढक्कन उठाकर इसे चेक करेंगे ये पकी है कि नहीं। ये पक चुकी है। इसकी पहचान यह है कि ये ट्रांसलूसेंट हो जाती है और अच्छे से मिलाकर हम 2-3 मिनट और भूनेंगे। अब हमारी साबूदाने की खिचड़ी तैयार है। इसे अब हम प्लेट में सर्व करते हैं। अब इसके ऊपर थोड़ी सी धनिया पत्ती डालेंगे, छिले हुए अनार के दाने डालेंगे ताकि ये देखने में अच्छी लगे और टेस्टी भी लगे खाने में। मैं इसे जूम करके दिखाती हूँ ये कितनी खिली-खिली बनी है। ये देखिए, इसकी दाने एकदम खिली-खिली है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कीजिएगा। चैनल पे नए आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल बटन को प्रेस करना ना भूलिएगा। Thank you.